ये देखिए गाइस हमारी यम्मी Suji ki kheer, जो कि आप छः महीने से लेकर के बड़े, कितने भी बड़े बुज़ुर्ग हों, उनको सबको ये दे सकते हैं healthy and tasty yummy Suji ki kheer. तो ये देखिए गाइस, चलिए बनाते हैं, देखिए कैसे हमने बनाई है Suji ki kheer. तो ये हमारे इंग्रेडिएंट हैं, तो आप ये देख सकते हैं और ये काफ़ी हेल्दी होती है। ये देखिए गाइस, हमने ली हुई है हाफ़ कटोरी सूजी अपनी, और हमें इसमें नारियल ज़्यादा अच्छा लगता है तो हमने और कोई ड्राई फ्रूट नहीं लिए हुए हैं। आप जो चाहें वो ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। तो ये हमने एक कटोरी ली है नारियल, जिसको हमने कद्दूकस कर लिया है, यानी घिस लिया है। और आप देख सकते हैं ये हम डालेंगे दूध, जो कि सूजी से दो चार गुना होगा, सूजी का चार गुना दूध है। तो चलिए हम बनाते हैं। ये देखिए हमने एक स्पून के करीब घी ऐड किया हुआ है कढ़ाई में। हम घी में इसको भूनेंगे। आप चाहें तो आप ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं। तो चलिए घी को गरम कर लेते हैं। उसके बाद हम घी में ये देखिए सूजी हमने डाल दी है अपनी, तो इसको हम भून लेंगे अच्छे से। देखिए सूजी का जो हलवा बनाते हैं तो उसको हम थोड़ा सा ज़्यादा डार्क करते हैं और सूजी को हम हल्का। तो ये देख सकते हैं हल्का सा गोल्डन कलर आ चुका है हमारी सूजी पर। तो इसमें अब हम ऐड करेंगे नारियल जो हमने घिस करके रखा है। गाइस इसमें आप नारियल घिस कर डालें तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो आप ड्राई डेसिकेटेड नारियल भी यूज़ कर सकते हैं। बुज़ुर्गों के लिए अगर बनाना है तो आप नारियल ना डालें, या नारियल अगर खा सकते हैं तो वो डेसिकेटेड नारियल डालें। और इसमें आप ड्राई फ्रूट भी ग्राइंड कर कर डाल सकते हैं, वो भी अच्छा रहेगा। तो ये देखिएगा जितनी हमारी सूजी थी हाफ़ कटोरी, तो हमने हाफ़ कटोरी उसका ले लिया है चीनी, क्योंकि सूजी की क्वांटिटी और चीनी की क्वांटिटी लगभग सेम रहेगी। तो आप ये देख सकते हैं गाइस, अब हम इसमें दूध डालेंगे। तो देखिए सूजी हमारी थी हाफ कटोरी, तो उसका चार गुना दूध हुआ दो कटोरी। तो हम दो कटोरी दूध ले लेंगे। आपके पास अगर इतना दूध नहीं है तो आप हाफ दूध और हाफ पानी भी कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं गाइस, हम इसे अच्छे से पकाते हुए बनाएंगे। तो आप देखिए अभी चीनी इसमें मेल्ट हो जाएगी जब, तब ये थोड़ा सा और पतला आपको दिखने लगेगा। ये देख सकते हैं चीनी मेल्ट हुई है और दूध भी हमने ऐड किया हुआ है। तो आप देख सकते हैं ये देखिए दस से बारह इलायची हमने लेंगे, या पाउडर भी, इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। हम थोड़ा सा दाने ऐड करेंगे। तो ये देखिए छिलकर में डाल दी हैं।
तो आप देख सकते हैं तो हमारी ये Suji ki kheer थोड़ी सी पक चुकी है। Suji ki kheer को ज़्यादा पकाया नहीं जाता है, बस एक से दो बॉयल आए क्योंकि इसमें दाने दाने दिखने चाहिए। अगर ज़्यादा पक जाएगी तो वो अच्छी नहीं लगेगी। तो गाइज़ देखिए हमारी Suji ki kheer तैयार है। तो इसको अब हम करेंगे सर्व और आप इसमें और भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं गाइज़ हमारी बनकर तैयार हो गई है Suji ki kheer. तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं अपने बाउल में। तो ये देखिए गाइस कितनी यम्मी और कितनी टेस्टी लग रही है। नारियल का बुरादा भी देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। तो अगर आज की हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा। और एक बात हम बोलना चाहेंगे, हमारी वीडियो पूरी देखा करिए, पूरी देखेंगे तभी समझ में आएगा और हम अपने फीडबैक ज़रूर हमें शेयर करें। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।